सभी को मेरा नमश्कार आज एक सो विशय पर महिला किसी से कम रही के विशय पर मैं अपने कुछ फास करना चाहती है महिला समाज में चर्ण से लेके मिड़ते पर अपने एक एहम भूमी का निभाती है भारत की आफ्य से जवलत जनसंश्या का प्रतिने जिद्वोन अफे सिर्फ हम अगर अगर इस वाही पर शिक्षित करते हैं तो तो आने वाही फीलियों को शिक्षित करते हैं अगर इस बात को सही सहाए तो यह बात बिल्कुल रही है कि अगर हम एक आद्वे को शिक्षित करती हैं तो वो सिर्फ अपने विकास पर धिया लिता है लेकिन वही पर एक महिला को शिक्षित किया जा रहा है तो वो अपने शिक्षा से पूरे समाज को बदलनी की ताक़ रहती है और इसका बहतरी उधारेंड अरुनागर जिनोंने अपने शिक्षा का इस्तिमाल कर नाइडी सिस्टी सेवन में आई हैस की परीक्षा को स्कीर किया और साथ ही मजदूर सेवक संग की नेता बन करनी थी और उन्होंने दो हजार पांच में राइन टू इनफॉर्म एक्ट की भी स्थावना थी आगे अधारं की बात करें तो हाली में हुए ऐसिड अटाक जो कि लख्ष्मी अगरवार पे हुआ था जो कि 2005 में हुआ था वो सिर्फ उस्थाइं 15 साथ ही इसके बावजूद उन्होंने अपने आत्मी विश्पास को कम होनी नहीं हुए उन्होंने अपनी शिक्षा का इस्तमाल कर अपनी भारत को सुप्रीम कोट तक लेखे गए और आने वाली लड़कियों के लिए एक मिसाल बन करूँ तो हुए अपने जीवन की तीस वर दूसरों की मदद करने के उजाते हैं और साथ ही उनको 1979 में नोबल पीज ते भी पुरसकारित किया गया और ना जने सिक्षा कितने अगारण है अगर ना आपके सामने लेकर आई तो हमारे सामने बारतलाब करने का समय कमपड़ जाएगा इसी लिए एक छोटी सी कविता से मैं महिलाओं का सैयोग समाज में आपको बताना चाहते हैं जिन्मेदारियों का बोजी परिखवार के परातों और तो रिक्षा पेली को चलाने लगी बेतियां साहस के साथ अंतरिक्ष तक वेज डाला और सुनाँ पाईनियां भी उडाने लगी बेतियां और कितने उधार में ढोल कर लाओं हर सीत्र शक्तियां जुमाने लगी बेतियां वेरिकेशा हादत पर अरती को कांधा देकर अब समशान तक जाने लगी बेतियां